कक्षा 10 विषय गणित अध्याय थ्री टॉपिक है द्विघात समीकरण। आज के homework के आपको पांच क्वेश्चन दिए गए हैं, तो आइए इस वीडियो के द्वारा हम पांच क्वेश्चनों को देख लेते हैं। आज के homework का आपको पहला क्वेश्चन दिया गया है, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, द्विघात समीकरण की मानक रूप लिखिए। तो द्विघात समीकरण की मानक रूप क्या होती है? ये होती है A x square plus B x plus C. द्विघात समीकरण वो होती है जिसमें जो चर दिया गया होता है, चर की अधिकतम घात कितनी होनी चाहिए? दो होनी चाहिए। तो यहाँ पर एक्स की घात दो है, इसलिए क्या है द्विघात समीकरण। जहाँ पर ये ए बी और सी ये तीनों क्या होते हैं, संख्याएं होती हैं, इनको हम अचर पद भी बोलते हैं, अचर बोलते हैं इनको। और एक्स क्या होता है यहाँ पर, चर होता है। तो ये हो गई द्विघात समीकरण की मानक रूप, A x square plus B x plus C बराबर जीरो। इसके अंदर क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो आपको यहाँ पर दिया गया है, जांच कीजिए कि दिए गए समीकरण द्विघात है या नहीं। तो पहला जो समीकरण बराबर में जीरो है, यहाँ पर पहला जो समीकरण दे रखा है एक्स स्क्वायर माइनस पाँच एक्स प्लस चार बराबर जीरो। तो यहाँ पर हम सबसे पहले चर देखते हैं, तो चर यहाँ पर क्या है, एक्स है, और एक्स की अधिकतम घात कितनी है, दो है। तो इसको हम क्या कहेंगे, यह है द्विघात समीकरण है, द्विघात समीकरण है। इसी प्रकार हम दूसरा देखें तो दूसरा है यहाँ पर एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस माइनस तीन एक्स बराबर एक्स माइनस दो की होल पावर दो। तो यहाँ पर भी हम वैसे तो देखते हैं तो एक्स की घात दो है, लेकिन इसको हम पहले हल करके देखेंगे, बाद में हम बताएंगे कि ये द्विघात समीकरण है या नहीं। हल कैसे करेंगे देखिए, हम यहाँ पर ये दिया गया है एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस माइनस तीन एक्स और बराबर एक्स माइनस दो की होल पावर दो। दिस इम्प्लाइज ये जो एक्स माइनस दो की होल पावर दो है, ये हम स्क्वायर का जो फॉर्मूला होता है कौन सा, ए माइनस बी की होल घात दो, इसका फॉर्मूला होता है A square plus B square minus दो ए बी। इससे हल करेंगे पहले इसको। तो देखिए एक्स स्क्वायर माइनस पच्चीस माइनस तीन एक्स बराबर, इसको होल पावर को खोलेंगे हम, तो ये क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर प्लस चार माइनस चार एक्स। कैसे होगा, ए माइनस बी का होल स्क्वायर है तो ए स्क्वायर होता है प्लस बी स्क्वायर होता है और माइनस का दो ए बी आता है। इसी प्रकार एक्स है तो एक्स का स्क्वायर हो गया, फिर बी का स्क्वायर माइनस दो है, माइनस दो का स्क्वायर चार हो गया, और लास्ट में आता है माइनस का दो ए बी, तो माइनस दो गुणा दो ये बी हो गया और ये हो गया, तो दो ए बी यानी दो दूनी चार एक्स। अब हम देखें तो एक्स स्क्वायर इस साइड में भी, एक्स स्क्वायर इस साइड में भी कट गया दोनों साइड से, तो इस समीकरण में एक्स स्क्वायर की कोई पद बचा ही नहीं है, तो हम लिखेंगे यह है द्विघात समीकरण नहीं है, क्योंकि यहाँ पर एक्स की घात दो है ही नहीं, तो यह द्विघात समीकरण नहीं है। इसके बाद हम चलते हैं प्रश्न संख्या तीन पर। प्रश्न संख्या तीन आपको यहाँ पर दिया गया है, द्विघात समीकरण को हल करने की विधियों के नाम लिखो। तो यहाँ पर द्विघात समीकरण को हल करने की तीन विधियाँ हैं। पहली विधि है गुणनखंड विधि, दूसरी है पूर्ण वर्ग विधि और तीसरी है श्रीधराचार्य सूत्र। ये सूत्र ऐसे होता है, minus b plus minus root b square minus four a c बटा टू ए। जब आगे ऐसे क्वेश्चन आएंगे तब आपको ये बताएंगे। इसके बाद प्रश्न संख्या चार, देखिए प्रश्न संख्या चार आपको यहाँ पर दी गई, द्विघात समीकरण अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो बराबर जीरो का हल गुणनखंड विधि से ज्ञात कीजिए। तो देखिए गुणनखंड विधि क्या होती है। गुणनखंड विधि में हम जो बीच वाली संख्या होती है इसके टुकड़े करने होते हैं हमें। तो टुकड़े किस हिसाब से करने हैं कि ऐसी दो संख्या हमें लेनी है जिनको जोड़ें या घटाएं पर तो क्या आना चाहिए, सात आना चाहिए, और उनको गुणा करें तो यहाँ पर जो अचर पद है वो और साथ में ये, यानी एक्स स्क्वायर का गुणांक और अचर पद, इन दोनों का गुणा कितना होता है वो आना चाहिए, और जोड़ने या घटाने पर क्या आना चाहिए, सात आना चाहिए। तो हम ये अचर पद, सॉरी ये अचर पद है और ये एक्स स्क्वायर का गुणांक है, यानी पाँच, पाँच अंडर रूट दो और गुणा अंडर रूट दो, इन दोनों का गुणा करने पर कितना आता है, अंडर रूट दो को अंडर रूट दो से गुणा करेंगे तो क्या आएगा, अंडर रूट चार, और अंडर रूट चार का मान कितना होता है, दो, पाँच गुणा दो यानी दस। तो हमें दो ऐसी संख्याएं लेनी है जिसको गुणा करें तो क्या आना चाहिए, दस आना चाहिए, और जोड़ने या घटाने पर क्या आना चाहिए, सात आना चाहिए। तो संख्या दो यही हो जाएंगी, पाँच और दो दोनों को जोड़ेंगे तो सात आएगा, दोनों को गुणा करेंगे तो क्या आएगा, दस आएगा। तो हम इस समीकरण को ऐसे लिखेंगे, अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस पाँच एक्स प्लस दो एक्स और प्लस पाँच अंडर रूट दो बराबर जीरो। ये केवल आपको समझाने के लिए बताया, ये प्रश्न में करना नहीं है। तो इस समीकरण को ऐसे लिखेंगे, अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर, सात एक्स को लिखेंगे हम पाँच एक्स प्लस दो एक्स और प्लस पाँच रूट दो बराबर जीरो। आगे देखिए, अब हमें दो दो के जोड़े बनाने हैं यहाँ पर, और इन दोनों में से कॉमन लेना है। अब तो इन दोनों में से कॉमन क्या आता है, यानी दोनों में एक जैसा होना चाहिए। तो एक्स यहाँ पर कॉमन आ रहा है तो एक्स को हम बाहर लिख देंगे। यहाँ पर क्या बचेगा, अंडर रूट दो, एक एक्स बच जाएगा और प्लस यहाँ पर क्या बचेगा, पाँच। अब इन दोनों में देखें हम, तो इन दोनों में ये तो अंडर रूट दो है और ये दो है। तो यहाँ पर देखिए अभी हमने किया था अंडर रूट दो को अंडर रूट दो से गुणा करते हैं तो क्या आता है, अंडर रूट चार यानी दो, यानी अंडर रूट दो को जब अंडर रूट दो से गुणा किया जाता है तो दो ही आता है। तो ये जो दो है इसको हम लिख सकते हैं अंडर रूट दो गुणा अंडर रूट दो, और ये क्या है, एक्स साथ में और प्लस पाँच अंडर रूट दो, यानी ये जो पद है इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं अंडर रूट दो गुणा अंडर रूट दो एक्स और प्लस पाँच अंडर रूट दो। अब इन दोनों में कॉमन क्या आ गया, अंडर रूट दो कॉमन आ गया, तो यहाँ पर क्या बच गया, अंडर रूट दो एक्स और प्लस पाँच। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं, अंडर रूट दो कॉमन ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या बचेगा, अंडर रूट दो एक्स और प्लस पाँच बराबर जीरो। जब भी द्विघात समीकरण को हल किया जाता है, जैसे हम कॉमन लेते हैं, तो हमेशा दोनों साइड में एक जैसी संख्या बचती है ब्रैकेट के अंदर। यहाँ पर देखिए अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच, अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच, तो इसको हम लिखेंगे एक्स प्लस अंडर रूट दो और दूसरा लिखेंगे अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो। यहाँ पर हमारे पास ये दो संख्याएं हैं, एक पद ये है और एक पद ये है। दोनों पदों को गुणा करने पर क्या आ रहा है, जीरो आ रहा है। इसका मतलब क्या होता है, जीरो कब आता है कि किसी भी पद को हम जीरो से गुणा करें तो जीरो आता है। तो यानी या तो ये संख्या जीरो होनी चाहिए, यहाँ पर जीरो हो तो इसको गुणा करें तो जीरो आ जाएगा, या फिर यहाँ पर जीरो होना चाहिए तो हम गुणा करेंगे तो जीरो आ जाएगा। तो हम क्या लिखेंगे, या तो x प्लस अंडर रूट दो बराबर जीरो या अंडर रूट दो एक्स प्लस पाँच बराबर जीरो। सबसे पहले यहाँ से देखते हैं हम, x प्लस अंडर रूट दो बराबर जीरो है तो x बराबर क्या आ जाएगा, माइनस का अंडर रूट दो। कभी भी भूल कर भी ये माइनस का निशान है अंडर रूट के अंदर नहीं लगाना, ये हमेशा बाहर ही रहेगा। यहाँ से हम देखें तो अंडर रूट दो एक्स प्लस का पाँच उधर जाएगा, माइनस का पाँच, और अंडर रूट दो गुणा में उधर जाएगा तो भाग में हो जाएगा, तो माइनस का पाँच बट्टे अंडर रूट दो। तो ये जो समीकरण है हमारी जो सबसे ऊपर समीकरण दे रखी है, दो एक्स अंडर रूट दो एक्स स्क्वायर प्लस सात एक्स प्लस पाँच अंडर रूट दो, तो इसके हल क्या क्या आ गए, एक्स बराबर माइनस का अंडर रूट दो और माइनस का पाँच बटे रूट दो। इसके बाद हम चलते हैं प्रश्न संख्या पाँच पर। प्रश्न संख्या पाँच भी आपको सेम ऐसी दी गई है, जिसमें समीकरण आपको दे रखा है एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस बारह बराबर जीरो। ये द्विघात समीकरण है, इसको भी हमें गुणनखंड विधि से हल करना है। तो यहाँ पर एक्स स्क्वायर के साथ में गुणा में कुछ नहीं है, अचर पद है बारह, तो हमें ऐसी संख्या देखनी है कि गुणा करने पर तो क्या है, बारह आए, जोड़ने या घटाने पर क्या आना चाहिए, माइनस का आठ आना चाहिए। तो हम क्या लेंगे यहाँ पर, माइनस का छः ले लेंगे और माइनस का ही दो ले लेंगे, तो माइनस छः माइनस दो माइनस का आठ हो गया, और गुणा करेंगे दोनों को तो क्या आएगा, प्लस का बारह आ जाएगा। तो हम यहाँ पर लिखेंगे एक्स स्क्वायर माइनस छः एक्स माइनस दो एक्स प्लस बारह बराबर जीरो। फिर हमें दो दो के जोड़े बनाने हैं, फिर उनमें से कॉमन लेना है। तो यहाँ पर x कॉमन आ जाएगा तो x माइनस छः बचेगा, यहाँ पर माइनस का दो कॉमन ले लेंगे, तो यहाँ पर तो क्या बच गया x और इस दो का इसमें भाग लगेगा, ये माइनस का दो है, हमने बाहर क्या लिया है, माइनस का दो लिया है, तो इस माइनस दो का बारह में भाग लगेगा तो ये आएगा माइनस का छः बराबर जीरो। ये हो गया x माइनस दो और दूसरा क्या हो जाएगा एक्स माइनस छः बराबर ज़ीरो। अभी आपको बताया था कि दो पद हैं, दोनों का गुणा करने पर क्या आ रहा है ज़ीरो, तो इसका मतलब क्या होता है, तो ये पद ज़ीरो होना चाहिए या फिर ये पद ज़ीरो होना चाहिए। तो हम लिखेंगे या तो x माइनस दो बराबर ज़ीरो या x माइनस छः बराबर ज़ीरो। तो यहाँ से हम देखते हैं x माइनस दो बराबर ज़ीरो है तो x बराबर माइनस का दो उधर जाएगा प्लस का दो, या x माइनस छः बराबर ज़ीरो है तो माइनस का छः उधर जाएगा प्लस का छः। तो या तो x का मान दो आएगा या फिर x का मान छः आ जाएगा। तो ये जो समीकरण दे रखी है एक्स स्क्वायर माइनस आठ एक्स प्लस बारह बराबर जीरो, इसके दो मान हो गए कौन कौन से, x बराबर दो व छः। तो आज के homework के पांच क्वेश्चन थे, इस तरीके से आपको पांचों क्वेश्चन करने। धन्यवाद।